नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक Math working model, जिसके द्वारा हम बच्चों के एडिशन की प्रैक्टिस खेल खेल में करा सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले मैंने एक ए फोर साइज़ का कलरफुल पेपर लिया और इस पर अब हम फोल्ड करके हार्ट ड्रॉ कर दिए और इसे हम कट कर देंगे। इस तरह से हमने दूसरे पेपर पे जिग जैग ड्रॉ करनी है, इसे भी कट कर देंगे और अलग-अलग पेपर पे अलग-अलग फ्लावर्स को ड्रॉ करके कट कर लेनी है। इससे हमें बहुत सारे फ्लावर्स मिलेंगे। हम बहुत सारा कलर पेपर भी लेंगे जिससे कि बच्चे को यह एक्टिविटी थोड़ा सा मज़ेदार लगे, आकर्षक लगे। तो यहाँ पे हमने बहुत सारे फ्लावर्स रेडी कर लिए हैं। इस तरह से अब हम एक कार्डबोर्ड लेंगे और उसे पतली पतली स्ट्रिप्स में कट कर देंगे। जितने हमने फ्लावर्स बनाए हैं उतनी ही हमें स्ट्रिप्स भी बना लेनी है और इस स्ट्रिप्स पे फेविक्विक की सहायता से सारे फ्लावर्स को ऐड कर देना है। तो इस तरह से हमारे सारे फ्लावर्स रेडी हो चुके हैं और इस पे अब हम नंबर्स लिख देंगे ज़ीरो वन टू। अगर आपको टू डिजिट्स की प्रैक्टिस करानी है एडिशन की तो आप उस पर अलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन इस तरह से लिख सकते हैं। तो अब हम डिफरेंट कलर्स के डिफरेंट साइज़ के फ्लावर्स रेडी कर चुके हैं। अब हम एक फ्लावर पार्ट बनाएंगे। तो इसके लिए हमने पेपर को फोल्ड किया और फ्लावर का फ्लावर पार्ट के शेप में इसे कट कर देंगे। तो एक साथ अगर पेपर को फोल्ड करके कट करते हैं तो हमें बहुत सारे फ्लावर पार्ट मिल जाएंगे। अब उसे थ्री साइड से पेस्ट लगाएंगे और उसे पेस्ट कर देंगे। हमें यहाँ पे थ्री साइड पे ही पेस्ट लगानी है। तो यहाँ पे हमने सारे फ्लावर पार्ट को पेस्ट कर दिया है, उस पर नंबर भी लिख दिया है वन से ट्वेंटी तक। आपको जितनी प्रैक्टिस करानी है आप उतने फ्लावर पार्ट्स बनाइए, उतने नंबर लिखिए। अब हम बच्चे को टू फ्लावर्स चूज किए, सिक्स प्लस थ्री बच्चा ऐड करेगा और उन्हें इंसर्ट करेगा। जैसे सिक्स प्लस थ्री उसे नाइन मिला तो नाइन पे वह इंसर्ट किया। तो यह उसके लिए एक फ़न एक्टिविटी होगी और उसके एडिशन की भी बहुत अच्छी प्रैक्टिस होगी। यहाँ पे हमने सेवन प्लस सेवन दिया तो बच्चा उसे फोर्टीन पे इंसर्ट किया। इस तरह से सिक्स प्लस नाइन बच्चा ऐड किया फिफ्टीन, अब उसे वह फिफ्टीन में इंसर्ट करेगा। तो बहुत अच्छे से एडिशन की प्रैक्टिस होगी। अब हम उसे दूसरा तरीका करा सकते हैं, जैसे कि नाइन, सिक्स प्लस थ्री दिया था हमने, अब हम उसे फाइव प्लस फोर देंगे तो भी उसका रिजल्ट आएगा नाइन।
इस तरह से हम उसे एट प्लस वन देंगे, नाइन प्लस ज़ीरो देंगे, तो उससे यह थिंकिंग डेवलप होगी कि एक डिजिट को कितने सारे नंबर्स को ऐड करके बनाया जा सकता है। नाइन प्लस नाइन को ही हमने देखा, उसे five plus four, nine plus zero add किया। अब दूसरा तरीका है एडिशन प्रैक्टिस कराने का। जैसे हमने सेवनटीन दिया बच्चे को, अब वह इन फ्लावर्स में से दो डिजिट्स को चूज करेगा जिनका एडिशन होता हो सेवनटीन। तो बच्चे ने एट और नाइन को सेलेक्ट किया और उसे सेवनटीन में इंसर्ट करेगा। इसी तरीके से अब हम बच्चे को देंगे फोर्टीन। अब बच्चा दो नंबर्स को यहाँ पे चूज करेगा जिनका एडिशन होता हो फोर्टीन। तो इससे उसके एडिशन की बहुत ही ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.